कई बार आपने ऐसे देखा होगा कि गर्मी के टाइम पे लोग कॉटन के कपड़े क्यों पहनते हैं, ये आपके फीलिंग मतलब फील किया होगा इस चीज़ को, या मटके में पानी इतना ठंडा क्यों रहता है, या गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही होती है तो छतों पे पानी क्यों डाला जाता है, नोटिस किया है। हवाएँ जब बहुत तेज़ी से चल रही होती है तो कपड़ा बहुत ईजिली ठंड क्या होता है, सूख जाता है, जैसे धूप पे कपड़ा सूख जाता है। बहुत सारी चीज़ें दिमाग में आती हैं कि ये सब चीज़ें क्यों होती हैं, इसका क्या रीज़न है। तो बच्चों ये जो क्या है यहाँ पे एक evaporation की बात होती है और इफ़ेक्ट्स इनकी यदि हम बात करें तो इसके ऊपर ये सारे फिनोमिनाज क्या है, डिपेंडेंट है। लाइक कि what is evaporation, और evaporation क्या होता है, liquid से वेपर में कन्वर्ट होना below its temperature, that is known as evaporation. तो आज हम बच्चों यही टॉपिक करने वाले हैं डिस्कस, जो कि हमारे Chapter 1 का matter in our surrounding का ये लास्ट टॉपिक है जो डिटेल में आपको समझाने जा रही हूँ, that is evaporation, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। तो आज हम डिटेल में इसके बारे में जानते हैं। Hello my dear student, welcome to Step Up Academy. I am Ruchi Upadhyay, your chemistry mentor. और आज हम स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक में। पहले हम ये जान लें कि what is evaporation. प्यारे बच्चों, बहुत सारे टॉपिक मैंने आपको इस चैप्टर के पढ़ाए और आपने देखा था कि कन्वर्जन कैसे इंटर कन्वर्जन हो रहा था स्टेट का, फिजिकल स्टेट का आपने चेंजेस देखे थे कि सॉलिड से liquid, liquid से gas, gas से liquid, liquid से सॉलिड चेंज हो रहा था। कहीं टेम्परेचर अप्लाई किया जा रहा है, कहीं टेम्परेचर क्या किया जा रहा है, कम किया जा रहा है। तो ये भी उसी में एक चेंज है जो यहाँ पे हमें दिखाई पड़ रहा है, क्या कि ऐसे कि जहाँ पे liquid जो है डायरेक्टली वेपर में चेंज हो रहा है, कहाँ हो रहा है, वेपर में कन्वर्ट हो रहा है, और कैसे कन्वर्ट हो रहा है हम इसके बारे में जानेंगे। तो ये देखा जाए तो ये लिखा हुआ है the process of a liquid changing into vapour और gas even below its boiling point is called evaporation. मतलब बच्चों हमें पता है कि पानी को जब हम बॉईल करते हैं तो 100 डिग्री सेल्सियस पे पानी बॉयल हो जाता है, है ना। और वो जब बॉयल होता है हम उसी को बोलते हैं कि वेपर का फॉर्मेशन हुआ, बॉइलिंग स्टेट आई। यहाँ पर भी यही चीज हो रहा है, liquid से वेपर में कन्वर्ट हो रहा है, मतलब बॉइलिंग पॉइंट पे भी liquid से वेपर में ही जा रहे होते हैं, लेकिन यहाँ पर liquid से वेपर में चेंज हो रहा है below its boiling point. Boiling point से पहले ही liquid से वेपर में जो चेंज होता है that is so called what, evaporation. उसको हम क्या बोलते हैं, evaporation बोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए बच्चों दिखाई पड़ रहा है ये बॉइलिंग की कंडीशन है, ठीक है, जो कि हम देखा जाए कि बॉइलिंग पॉइंट पे हो रहा है, and that is a evaporation जो कि बिलो बॉइलिंग पॉइंट हो रहा है, उससे पहले ही हो रहा है। ओके, अब factor affecting evaporation, यदि evaporation हो रहा होता है तो उसमें कहीं ना कहीं कुछ फैक्टर्स के होते हैं, कहीं ना कहीं हम किसी ना किसी चीज़ से इन्फ्लुएंस्ड होते हैं, तो यहाँ पे भी कुछ फैक्टर हैं जो उसको इफेक्ट करते हैं। जैसे कि पहला फैक्टर है टेम्परेचर। ओके, कि टेम्परेचर ज़्यादा है तो evaporation होगा, कि कम है तो होगा। दूसरा सरफेस एरिया, जैसे कि मैंने बात की कप और सॉसर की, कप का सरफेस एरिया कम होता है, सॉसर का ज़्यादा होता है। तो ऐसा क्या था कि सॉसर में चाय हमें ज़्यादा अच्छी ठंडी लग रही है, है ना, तो यहाँ सरफेस एरिया भी एक फैक्टर में आता है। ह्यूमिडिटी, तीसरी चीज़ क्या आती है फैक्टर अफेक्टिंग में, ह्यूमिडिटी आती है। चौथी चीज़ क्या आती है, विंड स्पीड। ओके, तो ये चारों चीज़ें जो हैं वो किसमें आती है, factor affecting evaporation. ओके, तो हम वन बाय वन इनके बारे में डिस्कस करके देखते हैं। तो टेम्परेचर, टेम्परेचर सिंपली बात बोली है, टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो जितना भी आपको देखा जाए हमारा जो रेट ऑफ evaporation है वो भी क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है टेम्परेचर जैसे आपका इंक्रीज हो रहा है evaporation भी क्या हो रहा है, बढ़ेगा। फिर surface area, the rate of evaporation increases on increasing the surface area of the liquid. जितना ज्यादा सरफेस एरिया होगा उतना ज्यादा क्या होगा, evaporation होगा। फिर जैसे कि एक सिंपल सी बात बोली है, wet cloth are spread for drying, the spread wet cloth have क्या होता है, large surface area, this makes the evaporation of water faster, due to this cloths dry up more quickly, क्योंकि इनका सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा है और इस कारण से वेरी ईजिली क्या हो जाते हैं, वो ड्राई हो जाते हैं। तो यहाँ पर सरफेस एरिया का रोल बताया गया है। ह्यूमिडिटी, ठीक है, ह्यूमिडिटी में when the humidity of air is low, ध्यान दीजिएगा जब लो होता है then the rate of evaporation is high. यहाँ पे अपोजिट वाली बात हो गई कि ह्यूमिडिटी लो है तो रेट ऑफ evaporation क्या हो गया, हाई हो गया, and water evaporates more readily, ठीक है, बहुत ही ईजिली वाटर क्या हो जाएगा, इवेपोरेट हो जाएगा। Under these condition sweat from our body, है ना, हमारी बॉडी से स्वेटिंग होती है, evaporate readily and we feel cool and comfortable. क्यों, यहाँ पे बात आ रही है ह्यूमिडिटी की। The wet cloth dry quickly under the condition of low humidity of air. जब हवा बहुत तेज चल रही होती है तब आपने देखा है कि वेरी इजीली क्लॉथ करते हैं या बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होता है, है ना, लेकिन ह्यूमिडिटी यदि हम कहीं ना कहीं है तो वहाँ पे थोड़ा सा असर पड़ जाता है। When the humidity of air is high then the rate of evaporation is low, है ना, ज़्यादा ज़्यादा ह्यूमिडिटी होगी तो evaporation क्या हो जाएगा, लो हो जाएगा, and water evaporates very slowly, धीरे धीरे फिर होगा। तो आपको यहाँ पे ह्यूमिडिटी का क्या समझ में आ रहा है कि ह्यूमिडिटी कम होनी चाहिए, ह्यूमिडिटी कम होगी तो evaporation हाई होगा, लेकिन यदि ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा हुई तो evaporation क्या हो जाएगा, लो हो जाएगा। लेकिन सरफेस एरिया यदि बढ़ता है तो evaporation क्या होगा, बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो भी evaporation बढ़ेगा, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम देख लेते हैं।
Next point is wind speed. हवा में भी आपने देखा होगा कहीं ना कहीं बहुत हम अच्छी हवा में भी गर्मी बहुत लग रही होती है, पसीना आ रहा है, ठंडी हवा चली तो वी फील वेरी नाइसली, क्योंकि ठंडा ठंडा फील होता है, है ना। कपड़े भी देखिए यदि बहुत ठंडी हवा चल रही तो कपड़े भी सूख जाते हैं, है ना। तो मतलब समझ में आ रहा है कि विंड स्पीड का भी क्या है, कहीं ना कहीं इंक्रीज होगा। तो ये भी है the rate of evaporation of liquid increases with increase in wind speed, ठीक है। When the speed of wind increases the particle of water vapour move away with the wind, okay, decreasing the amount of water vapor in the surrounding. This increase the rate of evaporation of water, ठीक है। The wash wet cloth dry more quickly on a windy day because evaporation faster due to high speed of the wind, ठीक है ना। ज़्यादा, जितनी ज़्यादा स्पीड होगी विंड की उतनी ही इजीली क्या होंगे, कपड़े सूख जाएँगे, ओके, ड्राई हो जाएँगे। तो ये रीज़न है हमारे किसके, व्हाट इज evaporation एंड क्या फैक्टर हैं जो evaporation पे असर डाल रहे थे। टेम्परेचर था, सरफेस एरिया था, ह्यूमिडिटी थी और विंड स्पीड थी। तो ये चारों पॉइंट आपको याद रखने हैं और इन चारों पॉइंट से रिलेटेड आपको एग्जाम्पल भी याद रखने होंगे। अब कुछ क्वेश्चन हैं जो बहुत पूछे जाते हैं। How does evaporation cause cooling, है ना। अभी तो हम ये जान गए कि व्हाट इज evaporation, ऐसी प्रोसेस जिसमें लिक्विड से डायरेक्ट वेपर में कन्वर्ट हो रहा है बिलो इट्स बॉइलिंग पॉइंट, वो तो क्या हो जाता है, evaporation हो जाता है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन है कि how does evaporation causes cooling, तो लिखा है ड्यूरिंग evaporation, जब evaporation होता है तो क्या होता है, the particles of liquid gain energy from the surrounding, ठीक है, सराउंडिंग से क्या करते हैं, वो एनर्जी को गेन करते हैं in order to overcome the force of attraction. Force of attraction क्या होगा, फिर वो क्या करेंगे, कम होगा। अब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगा, ध्यान दीजिएगा, during evaporation the particles of liquid gain energy from the surrounding and that overcome the force of attraction. Force of attraction को जब क्या करेंगे, उनके बीच के पार्टिकल्स के बीच के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को क्या करेंगे, वो ओवरकम करेंगे। This causes loss of heat energy in surrounding. तो सराउंडिंग में क्या होगा, लॉस होगा एनर्जी का, और जब सराउंडिंग में लॉस होगा तो क्या हो जाएगा, हमें कूलिंग सा महसूस होगा, that will cause what, evaporation, ठीक है। तो दैट्स वाई evaporation के कारण कूलिंग पता चलता है। अब लिखा है our palm feel cool when we put some acetone या नेल रिमूवर डालते हैं तो बहुत ठंडा लगता है। इसका रीजन यही है कि वो क्या करता है, कहीं ना कहीं सराउंडिंग से लेता है। People sprinkle water in their roofs और ground on sunny days to cool the area. Same with कि जब वो एरिया क्या है, गर्म है, आपने जब पानी डाला उसमें, तो पानी डालने पे क्या होता है, सिंपल सी बात यही आएगी, मेन जी है सराउंडिंग जो है Surrounding जो है वही पार्टिकल्स जो होते हैं हमारे लिक्विड एनर्जी जो होती है स्पेशली वो क्या करते हैं, गेन करती है एनर्जी कहाँ से, सराउंडिंग से। अब जब सराउंडिंग से गेन करेगी तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को क्या कर देगी, वो ओवरकम कर देगी, और जिस कारण से हमें फील होगा कैसा ठंडा। और ऐसे ही छत में भी हमें ऐसे लगता है we are able to sip hot tea water in a saucer than in a cup. यहाँ पे सरफेस एरिया का रोल आ जाएगा कि सरफेस एरिया जहाँ ज़्यादा होता है वेरी इजिली evaporation होता है और कूलिंग इफेक्ट देता है, जिस कारण से हमें इसके कंपेयर में यहाँ पर क्या होता है, चाय पीना मतलब सॉसर में चाय पीना बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये चीज़ है। Why do people wear cotton cloth? Starting में मैंने बताया कि गर्मी में हमें कॉटन के क्लॉथ पहनना क्यों पसंद आता है, ठीक है ना। In summer we sweat more in summer, गर्मी भाई बहुत गर्मी हो रही है, है ना, अभी भी कितनी गर्मी हो रही है भयंकर, जून का मौसम है और क्या हद से ज़्यादा गर्मी हो रही है, तो लगता है ना कि पतले पतले कॉटन के कपड़े अच्छे से पहने जाए जैसे गर्मी अपने कम लगे। तो ये लिखा है we sweat more in summer, okay, as the sweat evaporates it take energy from our body. हमारी बॉडी से क्या ले रहा है, एनर्जी ले रहा है, surface and keep us body cool. Cotton can absorb the sweat easily and expose it to the atmosphere, causing evaporation to take place easily. Okay, this is done. Keep us cool on summer day, जिस कारण से हमें गर्मियों में अच्छा लगता है। Why do water droplet appear in the surrounding of glass with ice cold water? देखा ना, ऐसे करके ठंडा ठंडा कोल्ड ड्रिंक ये डाल दिया, पूरा मस्त बबल्स टाइप के दिखाई पड़ रहा था, लगता है ठंडा ठंडा था वो। There are water vapour present in the air, है ना, वाटर वेपर कहाँ है, एयर में है। When they come in contact with the wall of the glass, अब जैसे ही कांटेक्ट में आते हैं किसके, ग्लास के कांटेक्ट में आते हैं, that has ice cold water in the condense. अब वो क्या होगा, कंडेंस होगा, और जब कंडेंस होगा तो क्या होगा, टेम्परेचर थोड़ा डाउन होने लगेगा। As a result their state change from gaseous state to a liquid state, thus forming tiny water droplet on the walls of the glass. That's why हमें ऐसा दिखाई पड़ता है। तो इतने सारे एग्जाम्पल थे जो मैंने आपको समझाया, कहीं ना कहीं आपको समझ में भी आ गया होगा कि इनके एग्जाम्पल से कि हम क्या टॉपिक समझना चाह रहे थे। तो टाइम है लाइक करने का, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। Bye bye, thanks for watching this.